प्यारे विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम पढ़ पढ़ेंगे अपनी क्लास ग्यारह का एक चैप्टर है कोशिकांग, उसका एक महत्वपूर्ण कोशिकांग गोल्जी काय। तो हम गोल्जी काय के बारे में चर्चा करेंगे। गोल्जी काय या इसको हम अंग्रेजी में बोलते हैं golgi body. Golgi body इसको हम golgi body कहते हैं या इसको गोल्जी अपरेटस भी लिखा जाता है, गोल्जी अपरेटस या इसको हिंदी में कहते हैं गोल्जी उपकरण। इसको गोल्जी कॉम्प्लेक्स भी लिखा जाता है। गोल्जी कॉम्प्लेक्स का मतलब हो गया एक ग्रुप या जटिल। तो इसको गोल्जी का हिंदी में, अंग्रेजी में golgi body या गोल्जी अपरेटस या गोल्जी कॉम्प्लेक्स। तो गोल्जी काय को golgi body और गोल्जी अपरेटस को हिंदी में कह देंगे हम गोल्जी उपकरण। तो इसको गोल्जी उपकरण भी लिख लिखते हैं। और गोल्जी कॉम्प्लेक्स को हम हिंदी में कह देंगे गोल्जी जटिल। तो गोल्जी काय कह दो, चाहे गोल्जी उपकरण कह दो, चाहे गोल्जी जटिल कह दो, एक ही बात है तीनों, ये एक एक कोशिकांग है। अंग्रेजी में कह देंगे इसको golgi body, golgi apparatus या गोल्जी कॉम्प्लेक्स। तो आखिर ये है क्या? तो देखिए कि हमने इससे पिछले वाले वीडियो में अंतःप्रद्रव्यी जालिका पढ़ी थी और उसके कार्य पढ़े थे। तो उस कार्य में हमने एक कार्य और देखा था कि golgi body का निर्माण है वो अंतःप्रद्रव्यी जालिका, जिसमें जो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है एस ई आर, वो इस golgi body का निर्माण करती है, हमने ये पढ़ा था। तो होता क्या है कि ये जैसे मान लीजिए कोशिका है, ये केंद्रक है, उस केंद्रक से सटा हुआ जो कोशिकांग था और जाल के रूप में जो पाया जा रहा था, तो उस कोशिकांग को तो हमने कहा था अंतःप्रद्रव्यी जालिका, जो कि बिल्कुल केंद्र से सटा हुआ होता है, केंद्र से जुड़ा हुआ होता है। लेकिन एक और कोशिकांग है जो केंद्रक से दूर होता है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका से छोटा होता है और इस तरह से पाया जाता है जैसे चपटी चपटी जो थैलियाँ हो उस तरह से वो पाया जा रहा है। तो इस तरह से चपटी थैलियों के समान इस तरह से ये गोल्जी काय पाया जाता है, जैसे कोई चपटी चपटी थैलियाँ हो उस हिसाब से ये गोल्जी काय पाया जाता है। तो ये इस केंद्रक से दूर रहेगा लेकिन कोशिका के अंदर पाया जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि कोशिका में कोशिका में एकल झिल्ली से घिरा हुआ, ये भी एक सिंगल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है, एकल झिल्ली से घिरा कोशिकांग जो एक दूसरे से सटी हुई चपटी थैली चपटी थैली समान रचनाओं से बने होते हैं, तो उनको हम कहेंगे golgi body या गोल्जी काय कह देंगे उनको। मतलब यहाँ पर ये परिभाषा लगभग ईआर से रिलेटेड है, लेकिन थोड़ा सा फ़र्क है इसमें कि उसमें भी चपटी थैलियाँ वगैरह होती है, नलिकाएँ भी होती है, सेम टू सेम अंतःप्रद्रव्यी जालिका जैसी इसमें संरचना पाई जाती है। लेकिन इसमें है क्या कि इसमें चपटी थैली समान रचनाएं होती है एक फ्लूइड से भरी हुई, जो जाल रूपी व्यवस्था में व्यवस्थित नहीं होती है। जबकि अंतःप्रद्रव्यी जालिका क्या करती है, एक जाल बनाती है, एक पूरी तरह से अंतःकंकाल, जाल रूपी अंतःकंकाल बनाती है। बस ये जैसे एक चपटी थैली है, ये दूसरी चपटी थैली है, तो ये इस तरह से एक व्यवस्था में लगी हुई होती है और सटी हुई होती है। इस कारण इनको कहते हैं हम golgi body, जो कि केंद्रक से दूर रहेगी, मतलब केंद्र के पास रहेगी वो तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका रहेगी, ये निश्चित बात है। और जो केंद्र से दूर जो कोशिका द्रव्य में तैरता हुआ रहेगा और चपटी थैलीनुमा रचनाओं से बना होगा, तो इसको देखोगे तो आप इस तरह से रहेगी इसकी चपटी थैलियाँ। तो इसमें एक तो इसकी होगी अवतल सतह, ऐसी ये अवतल सतह है, और दूसरी सतह होगी ये इसकी उत्तल सतह। तो ये इस तरह से रहेगा कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका रहेगी, उसकी सतह तो रहेगी इसकी जो उत्तल सतह है, और दूसरी तरफ रहेगी इसकी अवतल सतह। तो इसकी हम दो सतह पढ़ेंगे, एक तो सिस फेस और एम फेस, जिसको अपन देखेंगे नेक्स्ट आगे। तो पहले तो इसकी परिभाषा देख लेते हैं कि ये एक चपटी थैली समान रचनाओं से बने होते हैं। अब बनते हैं एस ई आर से, यानी अंतःप्रद्रव्यी जालिका से। तो आखिर इनमें फ़र्क क्या है? तो अपन एक थोड़ी सी यहाँ पर एक चर्चा कर लें कि जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और इस golgi body में फ़र्क क्या है। कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, लगभग सेम है लेकिन कुछ फ़र्क है। एक तो हमारा जो अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है वो देखो केंद्रक से केंद्रक से सटा हुआ है और बड़ा भी है, और इसकी जो महत्वपूर्ण संरचनाएं होती है सिस्टर्नी, वो आपस में आपस में जुड़ी होती है, आपस में जुड़ी होती है। और ये दो टाइप का है, दो प्रकार का होता है, जिसको हमने चिकनी और अंतःप्रद्रव्यी जालिका कहा थी।
और इम्पोर्टेंट बात है कि ये जाल के रूप में पाया जाता है। ये तो है ई आर, मतलब केंद्र से जुड़ा हुआ है, सटा हुआ है, बड़ा भी है। इसकी सिस्टर्नी आपस में इंटरकनेक्टेड है, आपस में जुड़ी हुई है। और दो प्रकार का है ये, जिसको हमने दो प्रकार कहा था, आर ई आर और एस ई आर। और ये जाल के रूप में पाया जाता है। जबकि golgi body क्या होता है, केंद्रक से दूर पाया जाएगा, छोटा भी होगा, इतना बड़ा नहीं होगा जैसे अंतःप्रद्रव्यी जालिका होती है उसे छोटा होगा। और इसकी जो सिस्टर्नी है, इसमें भी सिस्टर्नी पाई जाएगी, वो सिस्टर्नी है वो आपस में जुड़ी हुई नहीं है, आपस में जुड़ी नहीं है, इंटरकनेक्टेड नहीं है। और ये दो प्रकार का नहीं है, केवल ये एक ही एक प्रकार का ही होता है, क्योंकि एस ए आर से बनता है इसलिए एक ही प्रकार का है। और इसमें जाल नहीं बनेगा, जाल नहीं बनेगा। जबकि इसमें क्या होगी कि फ्लूइड से भरी, फ्लूइड से भरी रचनाएं एक दूसरे से सटी हुई पाई जाती है, रचनाएं एक दूसरे से सटी हुई होती है, ये है। तो इस तरह से हम golgi body और ई आर का फर्क समझ सकते हैं। नेक्स्ट चलो इसकी बात कर लेते हैं इसकी खोज के बारे में कि आखिर इसकी खोज कैसे हुई। तो हम इसकी discovery देख लेते हैं। खोज इसको हम कह रहे हैं discovery. तो इसकी एक साइंटिस्ट थे, देखो केम केमिलो केमिलो गोल्जी एक साइंटिस्ट थे। ये ये क्या कर रहे थे, ये उल्लू की तंत्रिका कोशिका, तंत्रिका कोशिका जिसको हम एक नाम और लेते हैं इसका न्यूरॉन भी कहते हैं इसको। तो ये कैमिलो गोल्जी क्या कर रहे थे, ये उल्लू की तंत्रिका कोशिका को देख रहे थे। तो इस तंत्रिका कोशिका के कोशिका द्रव में, कोशिका द्रव में इन्होंने गोल्जी काय को देख लिया। गोल्जी काय द कैमिलो गोल्जी जब उल्लू की तंत्रिका कोशिका के कोशिका द्रव में इसकी उन्होंने खोज कर दी, इसको खोज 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 दिया और इसे एक नाम दिया इन्होंने, आंतरिक आंतरिक जालिका तंत्र। यानी उन्होंने उनको क्या कहा, इंटरनल रेटिकुलर रेटिकुलर अपरेटस, अपरेटस। तो इसको इंटरनल रेटिकुलर अपरेटस नाम दिया उन्होंने, इसे कहा। तो सीधी सी बात है कि कैमिलो गोल्जी ने उल्लू की तंत्रिका कोशिका को जब वो कोशिका द्रव्य में देख रहे थे, तंत्रिका कोशिका को किसे देखेंगे, माइक्रोस्कोप से देखेंगे, तो सूक्ष्मदर्शी से वो जब उल्लू की तंत्रिका कोशिका के कोशिका द्रव्य को देख रहे थे तो उसमें उनको इस तरह से एक थैली समान रचनाओं का बना हुआ एक छोटा सा जाल दिखाई दिया। तो उन्होंने उसको क्या कह दिया, इंटरनल रेटिकुलर अपरेटस, आंतरिक जालिका तंत्र कह दिया, जिसे बाद में कहा गया गोल्जी काय। इन्हीं के नाम के आधार पर इस संरचना को क्या कह दिया गया, गोल्जी काय नाम दे दिया गया। तो ये याद रखिएगा कि कैमिलो गोल्जी ने सर्वप्रथम उल्लू के तंत्रिका कोशिका के कोशिका द्रव्य में गोल्जी काय की खोज की थी। इसके बाद में इन्होंने देखो बिल्ली, जो बिल्ली होती है उस बिल्ली की तंत्रिका कोशिका को भी देखा था, बिल्ली की तंत्रिका कोशिका में भी खोजा था इसको, तो उसमें भी इनको मिल गया था, बिल्ली की तंत्रिका कोशिका में भी इसको देखा था। फिर एक साइंटिस्ट हुए थे बेकर, ये भी थोड़ा याद रखिएगा। एक चीज़ और बता देता हूँ मैं यहाँ पर कि कैमिलो गोल्जी थे, इन्होंने उल्लू की तंत्रिका कोशिका को खोज की थी, तो इन्होंने माइक्रोस्कोप भी, माइक्रोस्कोप से भी देख रहे थे और उस पर एक अभिरंजक भी डाला था इन्होंने। तो उस अभिरंजक विधि का नाम है चांदी अभिरंजक विधि। तो इन्होंने कौन सी विधि अपनाई थी, चांदी अभिरंजक विधि अपनाई थी इसको देखने के लिए। तो ये, ये भी याद रखिएगा कि कैमिलो गोल्जी ने चांदी अभिरंजक विधि से माइक्रोस्कोप की सहायता से उल्लू की तंत्रिका कोशिका के कोशिका द्रव्य को जब देखा तो उसमें उन्हों, उनको गोल्जी काय मिल गया। एक साइंटिस्ट था बेकर, बेकर ने एक अभिरंजक लिया जिसका नाम है सूडान ब्लैक। तो बेकर ने सूडान ब्लैक अभिरंजक, अभिरंजन से इसे स्टेन कर दिया, इसको रंग दिया, इसको अभिरंजित किया। तो ध्यान रखिएगा, बेकर ने सूडान ब्लैक अभिरंजक लेकर उसको इससे अभिरंजित कर दिया। ये था ये, हाँ, मतलब सूडान ब्लैक ने, सूडान ब्लैक अभिरंजक की सहायता से बेकर ने इसको अभिरंजित कर दिया। और इसे उन्होंने बताया कि ये तो ऐसा कोशिकांग है जो स्रावण से संबंधित है, जिसको अपन सीक्रेशन कहते हैं, स्रावण से रिलेटेड बताया। और उन्होंने इसको नाम दे दिया लाइपो, लाइपोकोंड्रिया। इसका क्या नाम दे दिया, लाइपोकोंड्रिया। इसको लाइपोकोंड्रिया कहा।
बेकर ने। नेक्स्ट देखते हैं इसके इसके कुछ अन्य नाम भी है, golgi body के अन्य नाम भी है जिसके, जिसे इसे पुकारा जाता है। जिससे पहला है लिपोकॉन्ड्रिया, लिपोकॉन्ड्रिया ये बेकर ने नाम दिया था। तो लिपोकॉन्ड्रिया इसलिए इसे कहते हैं क्योंकि इसमें लिपिड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए लिपो का मतलब हो गया लिपिड और कॉन्ड्रिया का मतलब हो गया एक कण। तो ऐसा कण जिसमें लिपिड ज़्यादा है तो वो लिपोकॉन्ड्रिया हो गया। और हम जानते हैं कि golgi body का निर्माण चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका करती है और चिकनी अंतःप्रद्रव्य जालिका वसीय पदार्थों का और कुछ ग्लाइकोजन का संश्लेषण करती है, इसलिए ये लिपिड की मात्रा ज़्यादा रखता है, इसलिए इसको लिपोकॉन्ड्रिया कहा गया। इसको डाल्टन कॉम्प्लेक्स भी कहते हैं, डाल्टन कॉम्प्लेक्स, क्योंकि एक डाल्टन एक साइंटिस्ट हुए हैं, वो डाल्टन ने इसकी संरचना को बताया था, डाल्टन ने इसकी संरचना बताई, इसलिए इसको क्या कहते हैं, डाल्टन कॉम्प्लेक्स। इसको डिक्टियोसोम भी कहते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है एक, डिक्टियोसोम। ये डिक्टियोसोम क्या होते हैं, क्योंकि जब ये मतलब बिखरे हुए रहते हैं और इनके बीच में गैप ज़्यादा होता है, इसे बिखरे हुए और चितरे हुए जब ये गोल्जी काय रहते हैं तो इनको डिक्टियोसोम कहते हैं। और ऐसे गोल्जी काय डिक्टियोसोम कहलाएंगे जो बिखरे हुए हों कोशिका द्रव्य में, और ऐसे गोल्जी काय पाए जाते हैं पादप कोशिका में। और जो अकशेरुकी होते हैं, अकशेरुकी, अकशेरुकी में, पादप कोशिका में और अकशेरुकी प्राणियों में ऐसे गोल्जी काय पाए जाते हैं जो ज़्यादा बिखरे हुए रहते हैं, लूज रहते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट या बिल्कुल सटे हुए नहीं रहते हैं, इनके बीच में काफ़ी गैप होता है, तो ये बिखरे हुए रहते हैं। तब इनको जब ये गोल्जी काय बिखरी अवस्था में होते हैं तो इनको डिक्टियोसोम कहते हैं, और ये पाया जाता है पादप कोशिका में। तो हमने पढ़ा था पादप कोशिका जंतु कोशिका, तब हमने कहा था कि पादप कोशिका में पाए जाने वाले गोल्जी काय को डिक्टियोसोम कहते हैं, और उसमें हमने डिक्टियोसोम और गोल्जी काय का फर्क भी देखा था, तो उस वीडियो को आप देख सकते हो। इसको आइडियोसोम भी कहते हैं, आइडियो एक, एक इसका नाम और दिया गया आइडियोसोम। तो ये हमारी जो शुक्राणु पूर्वी कोशिका होती है, शुक्राणु पूर्वी कोशिका सेल उसके शीर्ष पर पाया जाता है, इस कारण इसको आइडियोसोम कह रहे हैं। इसको ट्रैफिक, ये भी एक इम्पोर्टेंट वर्ड है इसके लिए, ट्रैफिक पुलिस ऑफ सेल, ये इसका नाम एक और है middle, middle man of cell, इसको ट्रैफिक पुलिसमैन या ट्रैफिक पुलिस ऑफ सेल या मिडिल मैन ऑफ सेल भी कहते हैं। अब क्यों कहते हैं? क्योंकि अंतःप्रद्रव्यी जालिका है, अंतःप्रद्रव्यी जालिका पुटिकाओं में भरकर जो भी कोशिकीय पदार्थ भेजती है उन कोशिकीय पदार्थों को ये गोल्जी काय है वो इनको लेता है और वहाँ से इसको संशोधित करके संशोधित करके संशोधित करेगा इनको और फिर है वो कोशिका में भेजेगा। तो ये जो golgi body है ये बीच के अंदर ये महत्वपूर्ण काम करता है। कुछ कोशिकीय पदार्थों को जैसे वसा या कार्बोहाइड्रेट कुछ भी हो उसको संशोधित करके और विकसित रूप बनाकर उनको मॉडिफाई करके फिर कोशिका में भेजता है। तो एक तरह से ये एक मिडिल मैन हो गया कि यहाँ से कोई पदार्थ आया पुटिकाओं में भरकर उसको उस, यहाँ इसने इंटर किया और इसने उसको संशोधित करके मॉडिफाई करके उसको और ज़्यादा विकसित करके कोशिका में भेज दिया। तो इस एक तरह से ये मान लीजिए एक तरह से ट्रैफिक पुलिस में ट्रैफिक पुलिस की तरह काम करता है। ये सूचनाएं आई, ये पदार्थ आए और यहाँ इसने लेकर इसको संशोधित करके आगे भेज दिया। तो ये एक ट्रैफिक पुलिस मैन का काम होता है। और मिडिल मैन का भी काम है कि ये बीच में ई आर से आए हुए कोशिका पदार्थों को संशोधित या मॉडिफाई करके या रूपांतरित करके फिर उनको कोशिका में आगे भेजता है। इस कारण इसको ट्रैफिक पुलिस ऑफ सेल या मिडिल मैन ऑफ सेल भी कहते हैं। क्योंकि एक नाम और इसका director of micro molecule, director of macro macro molecule, जिसको अपना मोटे या वृद्ध अणु कहेंगे, इसको हिंदी में कह देंगे वृद्ध अणुओं का डायरेक्टर। मतलब बात यह है कि जैसे ही अंतःप्रद्रव्यी जालिका से जो अणु आते हैं उनको ये रूपांतरित संशोधित करता है और बड़े अणुओं का निर्माण करता है। तो बड़े अणुओं का जब ये निर्माण करता है, वृद्ध अणुओं का निर्माण करता है, बहुत सारे बड़े अणुओं का निर्माण कर रहा है, इस कारण इसको डायरेक्टर ऑफ मैक्रोमोलिक्यूल कहते हैं। वृद्ध अणुओं के निर्माण का डायरेक्टर इसको कहते हैं। और एक और नाम देख लेते हैं, इसको कहते हैं secretion factory of cell, Hindi में कह सकते हैं इसको कोशिका स्राव का कारखाना या फैक्ट्री, कोशिका स्राव का कारखाना।
मतलब कोशिका स्राव का कारखाना इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये बहुत सारे अणुओं का स्राव करता है, अणुओं का स्राव करता है। मतलब golgi body का अब जब हम कार्य पढ़ेंगे तो इसका सबसे महत्वपूर्ण कार्य यही पढ़ेंगे, स्रावण की क्रिया या सीक्रेशन की क्रिया। तो ये सीक्रेशन की क्रिया जो बेकर ने भी इसको इस सीक्रेशन से रिलेटेड बताया था, तो ये बहुत सारे या बहुत अधिक अणुओं का ये स्राव करता है, इस कारण इसको कोशिका स्राव की स्रावण फैक्ट्री या कारखाना या फैक्ट्री कहते हैं। तो ये तो हो गई इसके अन्य नाम जिसको हम कंप्लीट पढ़ चुके हैं। Dalton complex, lipochondria, dictyosome, idiosome, traffic police, middleman, director of macromolecules, मोटे या बड़े अणुओं का डायरेक्टर है, क्योंकि जैसे यहाँ से छोटे अणु आते हैं और उनको ये मोटे बड़े अणु बनाकर आगे कोशिका में भेजता है। सीक्रेशन फैक्ट्री क्यों कहते हैं कि इसका मुख्य काम सीक्रेशन होता है। चलिए इसके कुछ इसकी उपस्थिति के बारे में बात कर लेते हैं कि ये कहाँ उपस्थित होता है। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं इसकी उपस्थिति, उपस्थिति पढ़ते हैं कि कोशिका में इसकी प्रेजेंस है वो कहाँ कहाँ पर होती है। तो देखो प्रोकैरियोट किस किस के अंदर ये एब्सेंट होता है, तो एब्सेंट की बात कर लेते हैं। तो जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं जैसे माइकोप्लाज्मा, ये हमने पढ़े हुए हैं अच्छे तरीके से, नीलहरित शैवाल और हमारा जो जीवाणु है, ये तीन प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं, तो इनमें कभी भी golgi body नहीं मिलेगा। यूकैरियोट कोशिका में यह पाया जाएगा, जो उपस्थित किसमें रहेगा, यूकैरियोटिक कोशिकाओं में, कोशिका में उपस्थित रहेगा। ये जो आपको यूकैरियोटिक कोशिकाएं हैं जैसे मानव की या अन्य जीवों की, तो उनमें ये पाया जाएगा। लेकिन इसमें भी एक अपवाद है, यीस्ट जो है, कुछ कवक जैसे यीस्ट है, यीस्ट में याद रखिएगा, और हमारी परिपक्व आरबीसी, परिपक्व जिसको रेड ब्लड सेल कह रहे हैं आरबीसी, परिपक्व आरबीसी, और हमारा जो शुक्राणु है उसके अंदर यीस्ट में परिपक्व आरबीसी और जो परिपक्व शुक्राणु है उसमें यह अनुपस्थित होता है, में एब्सेंट।
अब यीस्ट में एब्सेंट होता है क्योंकि वहाँ पर तो कुछ एंजाइम बनते हैं, एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं, इसलिए वहाँ पर इसका कोई काम नहीं होने के कारण वहाँ पर ये एब्सेंट है। आरबीसी को हल्का बनाने के लिए इस, इसका कोई काम नहीं है वहाँ पर, और शुक्राणु को भी हल्का बनाने के लिए इसको बाहर निकाल दिया जाता है, इसलिए वहाँ पर भी ये, ये एब्सेंट होता है। तो प्रोकैरियोट कोशिका में तो एब्सेंट है ही, बल्कि ये कुछ यूकैरियोट कोशिकाओं में अपवाद स्वरूप एब्सेंट होता है। और इसके अलावा जितने भी आपकी यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं उनमें सभी में golgi body पाया जाता है। नेक्स्ट इसकी बात कर लेते हैं अपनी इसकी संख्या के बारे में कि golgi body की संख्या कितनी होती है। संख्या तो नॉर्मली ये देखा जाता है प्राय कि एक गोल्जी बो, golgi body एक सेल के अंदर, एक सेल के अंदर एक गोल्जी काय पाया जाता है, ये नॉर्मली देखा जाता है। लेकिन इसका भी कुछ अपवाद है, जैसे एक अमीबा है, अमीबा की एक जाति है जिसका नाम है पेरामी, पेरा, पैरामीबा, पेरा, पैरामीबा। उसमें दो golgi body एक ही सेल के अंदर पाए जाते हैं, पैरामीबा। और इसी की एक जाति है स्टीरियो, स्टीरियो जिसको अपन मिक्सा कहेंगे, स्टीरियो मिक्सा, उसमें अनेक golgi body पाए जाते हैं। लेकिन अधिकांश में आपको यही लगेगा कि केवल एक एक सेल में एक ही golgi body देखने को मिलता है, जबकि कुछ अमीबा की जातियाँ हैं जैसे इनके अंदर दो या दो से ज़्यादा भी पाए जा सकते हैं। लेकिन कुछ कोशिकाएं हैं जैसे कुछ सेल है स्पेशल सेल, जैसे एक न्यूरॉन है हमारा तंत्रिका कोशिका न्यूरॉन, हमारा जो लीवर सेल होती है, लीवर की जो कोशिकाएं होती है, और प्लांट सेल, प्लांट सेल, इनमें अनेक golgi body पाए जाते हैं, अनेक गोल्जी काय पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर वसीय पदार्थों के सीक्रेशन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो प्लांट में तो हम ये देखते हैं कि जैसे ये golgi body ये बिखरा हुआ रहता है, इस तरह से बिखरा हुआ, तो, तो एक तो ये बिखरा हुआ है और एक इस तरह से सटा हुआ हो, तो इसको तो हम एक ही मान सकते हैं, लेकिन ये बिखरा होने के कारण इसको अलग अलग हो, ये अलग अलग रहते हैं। और लीवर के अंदर क्या होता है कि लीवर में भी गोल्जी काय बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे वसीय पदार्थों का सिक्रेशन की ज़रूरत पड़ती है या प्रोटीन से संबंधित सिक्रेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो वहाँ पर ये देखा गया है कि golgi body की संख्या ज़्यादा होती है। ये तो हम कुछ संख्या की बात कर रहे थे इसकी। और नेक्स्ट अपन देख लेते हैं कि golgi body दो तरह की व्यवस्था होती है इसमें। golgi body की व्यवस्था, तो इसमें व्यवस्था दो तरह की होती है, एक तो विस्तृत प्रकार की व स्था स्थानिक प्रकार की व्यवस्था। तो अगर ये golgi body जैसे बिखरा हुआ हो ऐसे, और एक जो सटा हुआ हो इस तरह से golgi body बिल्कुल सटा हुआ हो, तो जब golgi body बिखरा हुआ होता है और अधिक संख्या में, अधिक संख्या में जब golgi body क्या हो, अधिक संख्या में हो और बिखरी हुई स्थिति में, बिखरी हुई स्थिति में हो, तब इसको हम कह देंगे विस्तृत गोल्जी काय, विस्तृत गोल्जी काय, इसको हम कहेंगे डिफ्यूज्ड, इसको बोलेंगे diffused golgi body. लेकिन जब जैसे ये बिल्कुल एक निश्चित स्थान पर हो और सटे सटे हुए पाए जाए, सटे हुए पाए जाते हैं और संख्या में कम होते हैं, संख्या में कम यानी एक ही, ये एक ही माना जाएगा जिस संख्या में, ये अलग अलग मान लिए, तो ये सटे हुए पाए जाते हैं और संख्या में एक ही होते हैं और एक निश्चित स्थान पर मिलेंगे आपको, निश्चित स्थान पर पाए जाते हैं, तब इनको हम कह देंगे स्थानिक golgi body, गोल्जी काय, ये इसको कहेंगे localized golgi body. तो ये विस्तृत तो कहाँ मिलेंगे आपको? देखो दो तरह के हो गए, ये बिखरे हुए होते हैं तब अधिक संख्या में होते हैं, बिखरी स्थिति में होते हैं तब इसको विस्तृत गोल्जी काय, इसका प्लांट में इसको हम क्या कह रहे हैं, dictyosome. क्या कह रहे हैं इनको? डिक्टियो, dictyosome भी इनको कह रहे हैं। तो ये कहाँ कहाँ पाए जाएंगे? प्लांट सेल में, प्लांट सेल के अंदर, पादप कोशिका में, और अकशेरुकी प्राणी, अकशेरुकी जो प्राणी है उसके अंदर पाए जाएंगे। और कुछ, कुछ कशेरु जो हमारे कशेरुकी सेल है, कुछ अपवाद है इसका, जैसे एक तो न्यूरॉन है और लीवर है, उसके अंदर भी आपको diffused golgi body, बिखरे हुए golgi body दिखाई देंगे, इसलिए उनकी संख्या बढ़ जाती है, बात यह है। जबकि सटे, बिल्कुल आपस में सटे हुए हों, क्लोज्ड टाइटली, टाइटली पैक हों, और संख्या में इनको देखेंगे तो संख्या में एक ही ये गिने मतलब दिखाई देंगे, जैसे एक ही हो ये, क्योंकि टाइटली या सटे हुए रहते हैं और एक निश्चित स्थान पर मिलेंगे, इस कारण इसको स्थानिक golgi body या localized golgy body कहते हैं। और एक्चुअल में जो golgi body होती है वो हम यही मानते हैं जो हमारी एनिमल सेल के अंदर पाया जाता है। एनिमल सेल के अंदर अर्थात कशेरुकी प्राणियों के अंदर ये जो पाए जाते हैं उनके अंदर पाया जाता है। किसको छोड़कर? एनिमल सेल में किसको छोड़कर? न्यूरॉन व लीवर सेल को छोड़कर, इन दोनों को छोड़ दो आप, बाकी जो एनिमल सेल है सभी कशेरुकी प्राणी है उनमें ये जो आपका स्थानिक golgi body है ये पाया जाता है। तो ये हमने आज के वीडियो में हमने इसका केवल परिचय देखा है और नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी संरचना देखेंगे। इससे पहले अपन एक बात इसकी पोलैरिटी की ओर कर लेते हैं कि हमने ये कहा था कि ये देखो कि ये इस तरह से थैलियों के रूप में रहता है, तो इसकी दो सतह हो जाती है। ये जो है सतह है ये उत्तल है, तो इसको उत्तल या कॉन्वेक्स बोलते हैं इसकी सतह को। दूसरी ये अवतल है, ये अवतल, ये, ये तो होती है कोशिका की परिधि की ओर ये सतह, जबकि ये सतह होती है ई आर की तरफ, तो ये ई आर की तरफ है। तो ई आर वाली तरफ सतह जो होती है उसको तो उत्तल, उत्तल सतह होती है ई आर की तरफ वाली, तो इस स्थल को एक नाम और दिया गया है निर्मात्री सतह, निर्मात्री सिरा या सतह, या इसको हम कहेंगे <coughs> सिस फेस, या इसको नाम और देते देते हैं sorry forming, forming face, forming face, या हिंदी में कहते हैं इसको निर्मात्री सिरा, या इसको कह देंगे सिस फेस, या इसको बोलेंगे कॉन्वेक्स फेस।
तो देखो यहाँ पर क्या होता है, ई आर जैसे छोटे छोटे ये ये ट्रांसपोर्ट वेसिकल होती है इसकी, ये वेसिकल आती है और यहाँ आके जुड़ जाती है। तो इस तरह से हम कह रहे हैं कि ये जो उत्तल सतह है यहाँ पर golgi body का निर्माण हो रहा है, फॉर्मिंग हो रही है। और दूसरी साइड से यहाँ से नई वेसिकल बन बन के वो कोशिका में पहुँचती रहती है, यहाँ से बाहर निकलती रहती है वेसिकल्स। तो ये जो दूसरी सतह होती है, अवतल सतह होती है, इस सतह को परिपक्व परिपक्वन सिरा या सतह, या इसको परिपक्वन को अंग्रेजी में कहते हैं मैचू मैच्योर मैचुरेशन या मैच्योरिंग फेज, मैच्योरिंग फेस। ये इसका एक नाम और है ट्रांस फेस। और चूंकि ये अवतल आकृति की है इसलिए इसको कॉनकेव फेस भी कहते हैं। तो याद रखिएगा इसमें दो तरह की फेस होती है इस कारण, एक तो ई आर की तरफ वाली जिसको निर्मात्री या फॉर्मिंग फेस या सिस फेस या कॉन्वेक्स, कॉन्वेक्स यानी उत्तल प्रकार की फेस कहेंगे। दूसरी फेस होगी इसके अंदर वाली जो अवतल प्रकार की होगी, ये कोशिका की परिधि की तरफ होगी, कोशिका की परिधि की तरफ, मतलब ये आप मानो ये कोशिका है तो उस कोशिका की परिधि की तरफ रहेगी और ई आर की तरफ रहेगी उत्तल फेस। उत्तल को सिस फेस, कॉन्वेक्स फेस या फॉर्मिंग फेस या हिंदी में निर्मात्री सिरा। और दूसरे वाले चूंकि अवतल प्रकार की है और ये केंद्र की, ये कोशिका की परिधि की तरफ है, इसको परिपक्व सिरा या मैच्योरिंग फेस या ट्रांस फेस या कॉनकेव फेस कहते हैं। अब होता क्या है कि यहाँ से ई आर से छोटी छोटी वेसिकल आती है और वो यहाँ जुड़ती रहती है और यहाँ से फिर संशोधित होकर नई नई पुटिकाएं निकलती है और वो कोशिका में पहुँचती रहती है। तो यहाँ से इंटर होती है, यहाँ से पुटिकाएं बाहर निकलती है कोशिका की ओर। इस कारण इसको मैच्योरिंग फेस या परिपक्वन फेस भी बोलते हैं। तो ये इस वीडियो में हमने केवल इसका भी इंट्रोडक्शन देखा है और golgi body की स्ट्रक्चर है वो हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे। इस, इस, इस बात को अपन बोलते हैं कि golgi body की ध्रुवीयता, गोल्जी काय की ध्रुवीयता, मतलब इसके दो ध्रुव हो गए, दो फेस हो गई इसकी, एक तो सिस फेस और एक ट्रांस फेस, या इसको फॉर्मिंग फेस या मैच्योरिंग फेस, या इसको कॉन्वेक्स फेस या कॉनकेव फेस कहते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि गोल्जी काय एक ध्रुवीय कोशिकांग है, गोल्जी काय एक ध्रुवीय कोशिकांग है जिसके दो ध्रुव या दो फेस होती है, maturing face, forming face, cis face, trans face, convex face या कॉनकेव फेस, इस तरह से ही होती है। ओके।